हालो दोस्तों आज की वीडियों बताऊंगा Chrome की हिस्ट्री कैसे डिडिट करें Mobile How to Delete Google Chrome History in Hindi Chrome Browser का हिस्ट्री को डिडिट कने के लिए आपको Google Chrome Browser को पिन कना इसे आप Chrome Browser को पिन करते हो कुस तरका इंटरफिस पेन हो जाता है आपको हिस्ट्रीपर क्रिक करना है, जिस्ट्रीवल अपूट पर टैप करोगे, एक new page pen हो जाएगा, chrome की हिस्ट्रीगों delete करने के लिए आपको यहाँ पर टैप करोगे, एक new page pen हो जाएगा, संब Richtung करना है थे यहां पर बोहटा सावप्षन आया था है तो यहां पर आपको आप naar deduction प्रिक करोगे यहां पर बहुत सब्सक्क्राइब आया थे तो यहां पर आप all time पर क्लिक Search करना है Google पे जिसिसे आप इस पर टैप करोगा यहाँ पे आपको सरच करना है my activity जिसी आप my activity सरच करोगई तरका अंटरफेस से पर हो जाएगा यहाँ पर आपको और आक्टिवीटी तो आपको my activity क्लिक करना है जिसिे आप my activity वाले अउसंग पे क्लिक करोगे, यहाँ पर लोडिंग लेगा, अपर उस तरह एंटरफेस हो जाएगा, माई गूगल एक्टिविटी, अब आपको निची तरफ आ जाना है, Chrome की हिस्ट्री को परमानेटी डिलिट करने के लिए आपको, यहाँ पर एक उप्सन पर है, तो आपको डिलिट करना है, इसे आप डिलिट पर टैप करोगे, यहाँ पर आपको उप्सन आ जाएगा, अल्टाइम, तो आपको अल्टाइम पर क्लिक करना है, इसे आप all time वाला वसन पर click करोगे एक new page पर हो जाएगा choose activity to delete तो यहाँ पर आपको select all वाला वसन होगा तो आपको इस पर click करना है इस पर tap करोगे यहाँ पर आपको select करना है इस पर tap करना है select करना है select करने के लिए आपको इस box पर click करना है select हो जाएगा तो आपको search को भी select करना है search को select करने के लिए आपको इस पर click करना है select हो जाएगा दोनों option को select करने के बाद यहाँ पर आपको नीची तरफ एक option आता है next तो आपको next पर click करना है इस आप next वाले option पर click करोगे यहाँ पर loading लेगा यहाँ पर option आता है confirm your light to delete the following activity Chrome की history को delete करने के लिए आपको नीची तरफ एक option तर delete पर click करना है इसे डिलेट वाले option पर tap करोगे यहाँ पर loading लेगा और आपका history permanently delete हो जाएगा यहाँ पर आपको option आता है delete and complete तो आपको app info वाले option करना है अ कुछ तरगा यंटरफेस ब्र意Lab हो जाएगा दिना आपको यहाँ पर और storage तो आपको storage पर click करना है इसे और storage पर टैप करोगे है यहाँ आपको option है आता है clear data icias ऐ आपको clear catch पर ही इक च्लिक करना है इसे आप clear catch पर click करोगे आपका HIS झाल झाल